Hello friends, aaj es video में जानेंगे Windows 11 में profile picture kaise change karte hain। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो गाइज आपके सामने ये विंडो शो हो जाएगी। इसमें आपको यहाँ पे जो आपका यूजर अकाउंट का नाम और profile picture आ रही है, इस पर आपको राइट क्लिक करना है। इस पर राइट क्लिक करेंगे, इस पर आपको क्लिक करना है चेंज अकाउंट सेटिंग, इसको क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में गाइज आपके सामने ये विंडो शो हो जाएगी। इसमें अगर आपके पीसी या laptop में कैमरा लगा है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे ओपन कैमरा करके आप पिक्चर ले सकते हो और इस पे profile पे लगा सकते हो। अभी मेरे पीसी में कैमरा नहीं है इसलिए आप देख पा रहे हो। इस प्रकार से आपका कैमरा खुल जाएगा और आप क्लिक करके आप फ़ोटो ले सकते हो। और अगर कैमरा नहीं है, आपके पीसी में डाउनलोड किया हुआ है या कहीं पे आपकी जो profile picture आप सेट करना चाहते हो वो कहीं रखी है, तो उसके लिए आपको ब्राउज फाइल पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में गाइज ये आपको बात चूज करना है, जैसे डाउनलोड में है तो डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। डॉक्यूमेंट जहाँ पे भी आपकी पिक्चर रखी है, कोई डी ड्राइव में तो सी ड्राइव में जहाँ पे भी, तो उसका पाथ दे देंगे। जैसे मैं अभी जो मेरी profile picture change करना चाह रहा हूँ वो मेरी डाउनलोड्स में पड़ी है, तो मैं डाउनलोड्स पे क्लिक करूँगा और गाइज ये मेरी profile picture है, मैं क्लिक करके इस पर क्लिक करके चूज पिक्चर को क्लिक करूँगा और ये मेरी profile picture change हो चुकी है। और इस प्रकार से आप अपने पीसी या laptop में profile picture को चेंज कर सकते हो। और यही profile picture आपकी यहाँ पे भी अभी इंस्टेंट शो नहीं हुई है, अभी कुछ देर बाद में ये शो हो जाएगी। और यही profile picture आपकी जहाँ पे पासवर्ड दे के लॉगिन करते हैं वहाँ पे भी शो होगी। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, जिससे ये, ये लॉक कर दिया है। तो यहाँ पे आपकी जो profile picture है वो यहाँ पे भी शो करेगी, देख पा रहे हो गाइस। इस प्रकार से आप अपने पीसी laptop में ये अपनी profile picture को चेंज कर सकते हो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें और ऐसी टेक्निकल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। गाइस फिर मिलते हैं इसी तरह की वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।